Hello everyone, welcome back to the divine tarot. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope, I wish, I pray कि आप सब बहुत अच्छे होंगे गाइस। सो, आज की जो रीडिंग करने जा रही हूँ, इस रीडिंग में मैं देखूंगी कि आपके पार्टनर की current feelings क्या है, ठीक है। करंटली जिस भी वक्त आप इस रीडिंग को देख रहे हो उस वक्त ये पर्सन आपके लिए क्या महसूस कर रहे हैं, क्या फील कर रहे हैं, क्या सिचुएशन है आप दोनों की, ओके, क्या कुछ कहना चाहते हैं ये पर्सन, या आप दोनों के बीच में इस वक्त क्या चल रहा है, ठीक है, आपके love लाइफ में। सो चलिए देख लेते हैं आपको करना क्या है। आपको अच्छे से अपने पार्टनर का ध्यान करना है, ओके, अच्छे से ध्यान कीजिए अपने पर्सन का। एंड चलिए देख लेते हैं क्या सोच रहे हैं। Divine universe, angels, clear messages दे और बताए। मेरे व्यूवर्स जिस व्यक्ति का ध्यान कर रहे हैं, किसी भी स्त्री पुरुष का ध्यान कर रहे हैं, उस पर्सन की फीलिंग्स क्या है। ओके, सो इतने सारे कार्ड्स आ गए। ओके, सो हम ले लेते हैं the world. Okay, so cards खुद से आ गए, ठीक है। सो मैंने रखा नहीं, मैंने ले लिया। अगर मुझे लगता कि मुझे रख देना चाहिए सो मैं रख देती, right. Five of pentacles, two of pentacles, king of wands, two of cups, we have six of wands. Clear messages दीजिए divine. Six of cups, six of wands and six of cups. Number six strongly represent हो रहा है एंड नंबर थ्री है, ओके, एंड नंबर फाइव the devil की एनर्जी है, page of swords, okay, the chariot. So आपके पर्सन की एनर्जी में जो राशियां पिक हुई है वो राशि है Aries, Leo, Sagittarius, okay, Scorpio है, पाइसेस, कुंभ राशि है, मीन राशि, धनु राशि, मकर राशि है, तुला, सिंह राशि, कर्क एंड मेष, ओके, मेष राशि यानी कि एरीज है, ठीक है। स्ट्रांगली जो पिक हुए हैं वो नंबर सिक्स है, number three, number seven and number five strongly represent हुए हैं, okay, and number twenty one. So ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं इस वक्त अपने काम पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, ठीक है। ये अपने डे टू डे लाइफ में ऐसा लग रहा है ना नॉर्मल है, ऐसा नहीं दिख रहा कि बहुत ज़्यादा चहल पहल है, लोगों के साथ मिलना जुलना, उठना बैठना या बहुत ज़्यादा सोशलाइज कर रहे हैं, ऐसा नहीं लग रहा है। ऐसा लग रहा है कि आपके पर्सन जो है अपनी लाइफ में काफ़ी ज़्यादा नॉर्मल है, ठीक है, बहुत ज़्यादा नॉर्मल। ऐसा नहीं है कि बहुत सारे लोगों के कांटेक्ट में ये आ गए हैं या फिर बात कर रहे हैं, मल्टीपल्स लोगों के साथ कम्युनिकेशन में आ रहे हैं। ये पर्सन कहीं ना कहीं खुद में बहुत ज़्यादा अकेले हो चुके हैं। इनको ना अब अकेलेपन का एहसास हो रहा है। ये किसी के साथ भी है, मैटर नहीं करता, ओके। कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है, अगर आपको पता है कि हम दोनों के बीच में कोई तीसरा पर्सन इन्वॉल्व है, आप श्योर हो कि यस है, तब भी कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है ये पर्सन जो है सिर्फ अपने काम से काम मतलब रखते, ठीक है। इनका काम हो जाए बस, अगर किसी पर्सन से मिलजुल रहे हैं सो इनका काम से इनको ज़्यादा मतलब रहता है। ऐसा लग रहा है अपने डे टू डे लाइफ में मॉर्निंग में उठना, ऑफिस जाना, काम करना, यही सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपके पर्सन कर रहे हैं। और आपके साथ जो विथ फाइव ऑफ पेंटिकल्स जो ब्रेक आया हुआ है, ठीक है, ये इसको बहुत ज़्यादा याद कर रहे हैं। इनको ऐसा लगता है कि काश उस वक्त ये सारी चीज़ें ना हुई होती। आपके पर्सन ऐसा लग रहा है पास्ट की तरफ बहुत ज़्यादा देख रहे हैं, ठीक है। पास्ट की तरफ ये पर्सन जो है कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा देखते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है डीप इश्यूज रहे हैं आप दोनों के बीच में, ठीक है। इस समय आप दोनों एक दूसरे से काफ़ी ज़्यादा डिस्कनेक्ट फील कर रहे हो। आपको ऐसा महसूस हो रहा है कि आप अपने जीवन में खुश नहीं हो, ओके। ऐसा लग रहा है कि आपने कुछ सपने देखे हैं, ठीक है। I feel कि आपने कोई सपना देखा है कि आप किसी और पर्सन के साथ मैरिड, आप किसी और पर्सन के साथ शादी कर रहे हो या किसी और पर्सन के साथ आप जा रहे हो, ओके। या ये सपना आपके पार्टनर ने देखा है डेफिनेटली, बट ड्रीम की एनर्जी आ रही है। I feel कि आपने लास्ट नाइट कोई ड्रीम देखा है कि आप किसी और के साथ मैरिड हो रहे हो। वो ड्रीम देखने के बाद आप काफ़ी ज़्यादा डर से गए, लाइक like, ऐसा लग रहा है कि आप बहुत ज़्यादा चिंतित होने लगे कि ये क्या हो रहा है मेरे साथ, या ये सब सारी चीज़ें मैं क्यों देख रहा हूँ, मैं क्यों देख रही हूँ, ठीक है। सो कहीं ना कहीं ड्रीम में आप मैरिज देख रहे हो, अपनी देख रहे हो, किसी और के साथ देख रहे हो, बट डेफिनेटली आप कुछ ना कुछ मैरिज रिलेटेड कुछ देख रहे हो, ठीक है। बिकॉज यहाँ पे सिक्स ऑफ बैंड्स की एनर्जी है। आपके पर्सन जो है कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है घोड़े पे सवार है, ठीक है, बट ये घोड़ा कहीं ना कहीं रुका हुआ है। आप देख सकते हो ये घोड़ा कहीं ना कहीं रुका हुआ है, ये बढ़ नहीं रहा, ठीक है, बढ़ नहीं रहा। इट मीन्स कि आपके पर्सन आपको देख ज़रूर रहे हैं, दूर से आप पे नज़रें इन्होंने रखी हुई है। इनको पता है कि इस रिश्ते में मैरिज एक्सपेक्टेड है, इस रिश्ते में बहुत कुछ किया जा सकता है, इस रिश्ते को बेटर भी बनाया जा सकता है, बट आपके पर्सन कहीं ना कहीं निगलेक्ट करते हुए नजर आ रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा चाहते हैं, डेफिनेटली बहुत ज़्यादा मानते हैं। ये पर्सन आपके साथ एक फिजिकल अट्रैक्शन महसूस कर, अट्रैक्टिव दिखते हैं उनको। कहीं ना कहीं आ, कुछ लोग हैं, ठीक है, एक या दो फ्रेंड्स ऐसे हो सकते हैं या इनके क्लोज वन ऐसे हो सकते हैं जिनसे डेफिनेटली आपके बारे में डिस्कस ये करते हैं, ठीक है। और ये फ्रेंड उनको समझाते हैं कि जो हुआ अच्छे के लिए हुआ, या फिर जो चीज़ें होती है वो अच्छे के लिए होती है। किस तरीके से इनको मोटिवेट भी करते हैं, समटाइम्स ये बहुत ज़्यादा सोच विचार भी करते हैं। तो कहीं ना कहीं लोग इनको समझाते हुए नज़र आ रहे हैं, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि इनके आसपास के लोग जो है वो सच्चाई देख पा रहे हैं, ओके। आपके साथ जब ये रिश्ता टूटा या नो कांटेक्ट में गए या किसी तरीके से उस समय इनको आभास नहीं था, बट करंटली ऐसा लग रहा है कि इस पर्सन को आभास है, जिसके वजह से ये पर्सन जो है काफ़ी ज़्यादा आप दोनों के रिश्ते को लेकर के ये सोच पा रहे हैं और कहीं ना कहीं लोगों को जवाब देने से लाइक इनकार कर रहे हैं, ठीक है। ऐसा लग रहा है ये किसी को कम्युनिकेट नहीं करना चाहते या फिर किसी भी क्वेश्चन का आंसर ये किसी को देना नहीं चाहते हैं। लोग इनकी एनर्जी को इतना ज़्यादा ऑब्जॉर्ब कर रहे हैं बिकॉज ये पहले बहुत ज़्यादा हंसते थे, ये ऑफिस में थे या वर्क प्लेस पे थे या कहीं पे भी ये बिजनेस काम क्यों ना करते हो, वहाँ के जो लोग हैं कहीं ना कहीं उन लोगों ने इनको नोटिस करा है या इनके घर वाले हो सकते हैं इनको नोटिस कर रहे हैं, ठीक है। बट डेफिनेटली आपसे कहीं ना कहीं डिस्कनेक्ट होने के बाद ये पर्सन अपने लाइफ में खुश तो थे, बट ऐसा लग रहा है करंटली ये अपने लाइफ में कुछ भी अच्छा महसूस नहीं कर रहे हैं। इनको ऐसा लग रहा है कि इनकी पूरी की पूरी दुनिया जो है कहीं ना कहीं धीरे धीरे करके एक नॉर्मल डे में कन्वर्ट हो रही है, एक नॉर्मल लाइफ में कन्वर्ट हो रही है। पहले जितना स्पार्क था आप दोनों के बीच में, पहले जितना love था आप दोनों एक दूसरे के लिए जो एनर्जी फील करते थे, जो love था आप दोनों में, वो मिसिंग है। मस्ती वाली जो चीज़ें होती है, जैसे कि आपके साथ घूमना फिरना, उठना बैठना, लाइफ में जो एक शांति होती है, वो इस पर्सन के लाइफ में डेफिनेटली मिसिंग है। ये सिर्फ काम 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 ऐसा लगता है, अ, हमेशा लैपटॉप लेके बैठे रहते हैं या कंप्यूटर के पास बैठे रहते हैं, किसी चेयर में काम करते रहते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट होते हैं, कहीं ना कहीं आपसे बात करने की इनकी इच्छा जागृत होती है कि मैं इनसे बात कर लूँ, कनेक्ट कर लूँ, ऐसा लग रहा है। फ़ोन को बहुत ज़्यादा घूरते हैं, देखते हैं फ़ोन में, आपको देखते हैं या आपकी तस्वीर कोई है उसको देखते हैं, ये फ़ोटोज़ को। देन ये कहीं ना कहीं ये सोचते हैं कि नहीं ये सब करना सही नहीं है। सो काफ़ी डीप में जा कर के ये पर्सन आपके लिए सोच विचार डेफिनेटली कर रहे हैं और आसपास के लोग इनकी एनर्जी को इतना ज़्यादा फील कर पा रहे हैं आपके पर्सन की एनर्जी को कि ये बंदा या बंदी पहले कैसी थी या कैसा था और अब ये कैसा हो गया है, ठीक है। सो इस चीज़ को कहीं ना कहीं लोग महसूस कर पा रहे हैं। आपके पर्सन के अंदर बहुत सारे बदलाव, चेंजेस नज़र आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है आपके पर्सन के अंदर बहुत ही बड़ा ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है, जिसके कारण ये पर्सन जो है अपने आप से ही कहीं ना कहीं डिटैच हो रहे हैं, इनको शांति नहीं मिल पा रही है। ऐसा महसूस हो रहा है कि आपके पर्सन ने लंबे समय से किसी को अप्रोच नहीं करा या लंबे समय से ये किसी डेट पे नहीं गए या फिर बहुत लंबा समय आप दोनों के बीच में हो चुका है जो आप दोनों ने एक दूसरे को कनेक्ट नहीं किया है। बट डेफिनेटली ये पर्सन जो है आपके साथ विक्ट्री चाहते हैं। रीज़न हो सकता है फैमिली रीज़न हो सकते हैं किड्स, ठीक है, या आप चाहते हो कि इनके लाइफ में इनके लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स है वो ख़त्म हो जाए, ठीक है। ऐसा लग रहा है आप दूर से खड़े होके काफ़ी ज़्यादा स्माइल कर रहे हो, देख रहे हो इनको, बिकॉज आपके पर्सन ना आपके साथ एक सोलमेट कनेक्शन को फील करते हैं, ठीक है। यहाँ पे टू ऑफ कप्स की एनर्जी है, डेफिनेटली आपके पर्सन जो है आपके साथ एक स्टेबल कनेक्शन को फील करते हैं। ऐसा लग रहा है ये कोई डिसीजन बनाना चाहते हैं आपकी तरफ आने के लिए या फिर यूनियन में आना चाहते हैं आपके साथ। बट डेफिनेटली ये पर्सन आपके साथ बहुत सारा love फील करते हैं, ठीक है। बट ये आपको दिखाते ऐसे है भाई जेंटलमैन की तरह, ठीक है, बहुत ज़्यादा इगोइस्टिक, अपने पावर में रहने वाला, मैं हूँ तो मैं ही हूँ, मेरे आगे मेरे पीछे कोई नहीं है, ठीक है।
मैं सबसे ऊपर हूँ। कहीं ना कहीं आपके साथ बैलेंस भी चाहते हैं, बट इनको ऐसा लगता है कि ये काफ़ी ज़्यादा डाउन जा चुके हैं और आप जो हो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा ग्रो कर रहे हो, अपने लाइफ में आगे बढ़ रहे हो। ऐसा लग रहा है आप इन, आपने इनको बहुत लंबे समय से अप्रोच नहीं करा है। आप इनके रिप्लाईज का वेट कर रहे हो, आप इनका वेट कर रहे हो और ये आपका वेट कर रहे हैं, ठीक है। आप दोनों के बीच में कुछ ऐसी चीज़ें हो चुकी हैं जो नहीं होनी चाहिए थी। ये रिश्ता ऐसा लग रहा है पास्ट में बहुत ब्यूटीफुल था, बहुत। आप दोनों में प्यार, love, ठीक है, आप दोनों में love, पैशंस बहुत था, बहुत ज़्यादा पैशनेट रिलेशनशिप था ये। बट ऐसा लग रहा है फैमिली या तो ये मैरिड है या इनके लाइफ में किड्स हैं या आपके किड्स हो सकते हैं, ठीक है। सो हो सकता है आप दोनों एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हो, ओके, या फिर आप दोनों के बीच में जो चीज़ें हो रही हैं इस वक्त वो कहीं ना कहीं आपको अच्छी नहीं लग रही है। आपने ऐसा लग रहा है पास्ट में इनको कोई गिफ्ट दिया था, ठीक है, डेफिनेटली आपने इनको कुछ ना कुछ सेंड किया है, पास्ट में कोई गिफ्ट दिया है या आप देने के बारे में सोच रहे हो, ओके। सो उस गिफ्ट्स को कहीं ना कहीं ये घूरते हुए नजर आ रहे हैं, या आपने अगर कोई गिफ्ट दिया है इनको सो डेफिनेटली वो काफ़ी ज़्यादा घूर रहे हैं, देख रहे हैं, ठीक है। एक छोटा सा लेटर ही क्यों ना हो, ओके, या कोई लिफाफा या कोई फार्म ही क्यों ना हो, इसको ये आ, कोई कार्ड से क्यों ना हो, ठीक है। ऐसा लग रहा है लेटर है कुछ कार्ड से या फिर आ, कुछ ना कुछ तो है डेफिनेटली, बट बहुत कुछ ब्यूटीफुल सा है, छोटा सा ही है, बहुत बड़ा सा कुछ नहीं है, लाइक छोटा सा ऐसा फील हो रहा है कुछ है, बट I feel कि बहुत हैप्पी है ये पर्सन उसको देख के, ठीक है। और ये पर्सन ऐसा नहीं चाहते कि अपनी लाइफ में दुखी रहो, आप ग्रो ग्रो मत करो, आगे मत बढ़ो। डेफिनेटली ये पर्सन चाहते हैं और ऐसा लग रहा है ये कहीं से ना कहीं से आपको देख रहे हैं और देख के ये बहुत खुश हो रहे हैं। ऐसा लग रहा है ये पर्सन पहले से ही चाहते थे कि आप अपने लाइफ में आगे बढ़ जाओ, ग्रो करो, अपने ड्रीम्स को पूरा करो, ठीक है, इन पर डिपेंड ना रहो। डेफिनेटली आपके पार्टनर की हाइट बहुत अच्छी हो सकती है, आपको बहुत पसंद आती है, इनका लुक काफ़ी अट्रैक्टिव है, चाहे जैसे भी क्यों ना दिखते हो, बट आपको ऐसा लगता है कि यस इनका लुक काफ़ी अट्रैक्टिव है, ओके। सो कुछ ना कुछ है जो आपको इस पर्सन की तरफ खींचता है, या आप इनके लुक से नहीं इनसे प्यार करने लगे और कहीं ना कहीं ये टोटली ये जो पर्सन है ना, लाइक आपको चाहिए, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि नीड है, आप बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो रहे हो इस पर्सन की तरफ, आप love चाहते हो इनसे। ऐसा नहीं है कि आप लॉन्ग टर्म कमिटमेंट में अब आना चाहते हो। हो सकता है पहले आपकी ख्वाहिश थी कि आप एक लॉन्ग टर्म कमिटमेंट में आओ, लॉन्ग टर्म डील करो, ठीक है, लॉन्ग टर्म चलने का सोच रहे थे, बट करेंटली ऐसा लग रहा है कि आपके मन में कोई भी ऐसा सोच विचार नहीं है। आप बस चाहते हो ये पर्सन आपसे मिले, ठीक है, आपसे बात करे, या फिर आप दोनों के बीच में पहले जैसा कुछ हो या ना हो, बट डेफिनेटली आप दोनों में बातें ज़रूर हो, because ऐसा लग रहा है ना आप इनकी आवाज़ सुनने को तरस रहे हो और ये आपकी आवाज़ को सुनने के लिए तरस रहे हैं, ठीक है। ये रियलिटी है, ओके, ये ट्रुथ है, आप इसको झुटला नहीं सकते, because feelings आप कभी भी रोक नहीं सकते, राइट। आप किसी के लिए फील करना रोक नहीं सकते, भले ही आप उस पर्सन के ऊपर दस मिनट के लिए या फिर कुछ घंटों के लिए या कुछ दिनों के लिए आप इन पे गुस्सा ज़रूर कर सकते हो, ठीक है। आप जिससे सच्चा प्यार करोगे ना, ऐसा नहीं कह रहे कि भाई दो दिन का चार दिन का रिलेशनशिप था और बोल रहे हो कि भाई शिद्दत वाला प्यार है, ऐसा नहीं होता। अगर इस पर्सन से आपने सच में प्यार किया है तो डेफिनेटली आप इनकी भलाई चाहते हो और आप चाहते हो कि ये पर्सन हर हाल में खुश रहे और इस पर्सन का नज़रिया आपके प्रति, आपके रिश्ते के प्रति बदल रहा है। अब ये पर्सन चाहते हैं कि जो कुछ भी आप दोनों के बीच में हुआ उन सारी चीज़ों को आप भूल जाओ, ठीक है, और आप इनसे एक नई शुरुआत करो। ये आपसे बात नहीं कर रहे, नो कॉन्टेक्ट में है, सो डेफिनेटली ये बोलना ज़रूर चाहते हैं, दिल से ज़रूर सोच रहे हैं कि आप खुश रहो, आप अच्छे से रहो, ठीक है। इनके मन में किसी भी तरीके की कोई इल्यूजन्स या आपके प्रति कोई भी गलत थॉट्स या नेगेटिव थॉट्स नहीं है। ये सच में चाहते हैं कि अभी आपके साथ खुश रहें, हैप्पी रहे, ओके। हैप्पी वाला रिलेशनशिप आप दोनों के बीच में अगर फ्यूचर में कभी बनता है सो डेफिनेटली ये क्रिएट करना चाहेंगे, बिकॉज ये पर्सन आपके साथ बहुत हैप्पी फील करते हैं। आप माने ना माने, जितने दिनों का भी आप लोगों का रिश्ता था या जितने सालों का भी रिश्ता था, ओके, बट ये पर्सन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हैप्पी फील करते हैं। I feel कि वन ईयर का रिलेशनशिप था आप दोनों का, या टू इयर्स का था, या सिक्स मंथ, या आप इससे किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मिले थे, आप दोनों की बातचीत हुई और ये पर्सन आपको काफ़ी अट्रैक्टिव लगने लगे। आप इनके प्रति day by day day by day कहीं ना कहीं आप इनके पीछे लाइक पागलों वाला <laughs> प्यार करने लगे, ठीक है, इनके साथ। I feel कि बहुत ज़्यादा रोमांटिक फील रोमांटिक फील कर रहे हैं आपके पर्सन इस वक्त, ठीक है। बट ये आपको दूर से देखते हैं, ऐसा लग रहा है किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे आप हो, कुछ वर्क करते हो, okay. Cake, like I feel कि cake, okay, I don't know यहाँ पे केक कौन यूज़ कर रहा है, किसका बर्थडे आ रहा है, हो सकता है आपका बर्थडे आ रहा हो या आपके पार्टनर का इसी मंथ में हो या फिर नेक्स्ट मंथ हो, ठीक है। बट डेफिनेटली किसी केक की वाइब फील हो रही है, ऐसा लग रहा है कि आप कहीं ना कहीं केक से जुड़ा हुआ कुछ है, ठीक है। या तो आप, आपका कोई केक का कुछ बिजनेस हो सकता है, या फिर केक के रिलेटेड कुछ है, या आप कुछ सोच रहे हो, ठीक है, या केक के रिलेटेड आपको सीखना चाहते हो। I don't know why कि मुझे केक क्यों फील हो रहा है, ठीक है। या तो आप खा रहे हो, या तो आपको कहीं जाना है, किसी का बर्थडे आ रहा है, किसी की एनिवर्सरी आ रही है, या फिर आपके लाइफ में कुछ हैप्पी होने वाला है, ठीक है, जो आपसे हिडन है। डेफिनेटली अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा या आप अभी सोच नहीं पा रहे, बट आने वाले समय में ऐसा लग रहा है कि आपके जीवन में कुछ खुशियाँ आने वाली है जिसमें आप काफ़ी खुल के सेलिब्रेट करने वाले हो। कि सो एक साथ एक ऐसे एनर्जी आ रही है जहाँ पे एक सैडनेस भी है, एक दूसरे के प्रति बहुत ज़्यादा मिसिंग एनर्जी है, और एक तरफ ऐसा लग रहा है कि बहुत सारी खुशियाँ हैं, ठीक है, और एक तरफ सैडनेस है, कहीं ना कहीं आप दोनों दूर हो एक दूसरे से, सो आपका ध्यान कहीं ना कहीं उस तरफ ज़्यादा है।
बट एक साइड जो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा खुशियाँ, ऐसा लग रहा है कुछ डोर्स है जो आपके लिए ओपन होने जा रहे हैं, ठीक है। और आप बहुत सेलिब्रेट कर रहे हो, खुश हो, अपने जीवन में बहुत अच्छा कर रहे हो, ऐसा लग रहा है वन वीक के अंदर, ठीक है। ऐसा I feel कि वन वीक के अंदर आपके लाइफ में कोई एक इवेंट होने वाला है, जो इवेंट आपकी फैमिली से जुड़ा हुआ है, ओके, आपके मदर फादर किसी ना किसी से डेफिनेटली जुड़ा हुआ है, इसलिए केक की वाइब आ रही है, ओके। हो सकता है कुछ है, या आपके मम्मी पापा की एनिवर्सरी हो, या फिर कुछ ना कुछ है, घर पे आप सेलिब्रेट कर रहे हो या बाहर कहीं करने वाले हो, बट आपके लाइफ में कुछ तो है, ठीक है। सो दी मून की एनर्जी आई है, कहीं ना कहीं हिडन है। आपकी जो खुशियां हैं, आपके लाइफ में जो चीज़ें होनी है ना, वो डेफिनेटली अभी आपसे हिडन है। आपको सिर्फ वो सारी चीज़ें दिख रही है ना जो लाइक आप देखना चाहते हो, आप जो सोच रहे हो ना उसी के रिलेटेड ही आपको वो सारी चीज़ें दिख रही है, ठीक है। आप अपना देखने का, सोचने का नज़रिया थोड़ा चेंज करो, डेफिनेटली आपके लाइफ में चेंजेस एक्सपेक्टेड है कि आपके लाइफ में चेंज हो, ठीक, ओके। सो आपके पार्टनर की राशि जेमिनी हो सकती है। यूनिवर्स बताएं और क्या महसूस कर रहे हैं ये, और नेक्स्ट क्या होने वाला है यूनिवर्स बताएं। Nine of swords, four of pentacles, okay. अगर आपके पर्सन किसी और के साथ है, ठीक है, अगर आप क्लियर हो कि यस ये किसी और के साथ हैं, सो डेफिनेटली वहाँ से इनको एक ऐसी चीज़ें इनके साथ होंगी जो वहाँ पे सब कुछ इनको ख़त्म सा लगेगा, ठीक है। फाइव ऑफ कप्स, आपके पार्टनर किसी सिचुएशन में है, उस सिचुएशन में ये खुश नहीं है, ये फ्रेंड्स के रिलेटेड हो सकता है इनके लाइफ में, या थर्ड पार्टी के रिलेटेड हो सकता है, कुछ ना कुछ है जो आपके पर्सन को छोड़ना है, ठीक है, अपने जीवन में छोड़ के आगे बढ़ना है। इनको पता है जब तक से ये चीज़ें छोड़ नहीं देते इनके लाइफ में ग्रोथ नहीं होगी, ठीक है। इनको एहसास है कि यस जब तक मैं ये सारी चीज़ों को त्याग नहीं देता या छोड़ नहीं देता, मेरे जीवन में सारी चीज़ें सही हो पाना काफ़ी मुश्किल है। आपके पर्सन डेफिनेटली छोड़ना चाहते हैं और ये छोड़ेंगे भी, ओके। ऐसा लग रहा है आने वाले समय में ये पर्सन डेफिनेटली छोड़ना चाहेंगे, बिकॉज ये बहुत ज़्यादा डेस्परेट होके चीज़ों को सोच रहे हैं, जिसकी वजह से ये छोड़ नहीं पा रहे हैं। आने वाले समय में ऐसा लग रहा है ये पर्सन उन सारी चीज़ों को डेफिनेटली छोड़ेंगे, ठीक है, बिकॉज इन सारी चीज़ों को कहीं ना कहीं आपके पर्सन ने होल्ड कर रखा है, जिसकी वजह से ये आपके साथ हैप्पी रिलेशनशिप में नहीं आ पा रहे, ठीक है, और आपके साथ कंटिन्यू नहीं कर पा रहे। डेफिनेटली आने वाले समय में उन सारी चीज़ों को छोड़ते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन या कुछ ना कुछ है, जब इनसे अलग होगा ना देन इस, इनको बहुत तकलीफ होंगी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन खुशी खुशी उन सारी चीज़ों को छोड़ रहे हैं, डेफिनेटली इनको तकलीफ ज़रूर होगा, बट तब भी ये कहीं ना कहीं छोड़ने का हिम्मत रखते हैं, दम रखते हैं अपने अंदर। देन उसके बाद दी स्टार की एनर्जी में आते हुए नजर आ रहा है, ऐसा लग रहा है इसके बाद ही इनके जीवन में ग्रोथ एक्सपेक्टेड है कि इस पर्सन के लाइफ में ग्रोथ हो, ठीक है। डेफिनेटली ग्रोथ होगा आपके पर्सन के लाइफ में, बट ऐसा लग रहा है कि ये पर्सन कुछ चीज़ों को छोड़ने में डिले कर रहे हैं, जिसके वजह से आप दोनों का रिश्ता भी नहीं बन पा रहा है, ठीक है।
इनके मैसेजेस देख लेते हैं। I will contact you soon, definitely कुछ ना कुछ है, अगर ये छोड़ते हैं सो आने वाले समय में ये आपको ही कॉन्टेक्ट करेंगे और किसी थर्ड पार्टी या किसी सिचुएशन में ये इन्वॉल्व नहीं होंगे, ठीक है। We have never only be friends, तो आप दोनों फ्रेंड्स नहीं हो, आपके पार्टनर आपको बता देना चाहते हैं। अगर आप बहुत फ्रेंड फ्रेंड करते रहते हो सो इनको पसंद नहीं है, ठीक है। You are not with me, I am lonely as can be. मैंने आपको स्टार्टिंग रीडिंग में ही बताया कि ये पर्सन आपके बिना काफ़ी ज़्यादा लोनली महसूस करते हैं, आपके बिना अधूरा महसूस करते हैं। Every day my love for you keep on increasing, day by day आपके लिए जो पैशन है, जो love है, वो बढ़ता ही जा रहा है, ठीक है। ऐसा नहीं है पर्सन शांत है, कुछ सोच विचार नहीं कर रहे हैं, डे नाइट आपके बारे में ये सोचते हैं और आपको हमेशा ये याद करने की कोशिश करते हैं, ओके। और आपकी बोली हुई छोटी छोटी सी बातें जो भी इनसे आपने कहा हो, फ़ोन पे, कॉल पे, मिल के, ओके, ये छोटी छोटी चीज़ें इनको याद है। बट इस पर्सन को ऐसा लगता है कि अब आप शायद हैप्पी नहीं हो इनके साथ, okay. I think about you day and night. Wow, so beautiful message guys. तो ये पर्सन काफ़ी कुछ फील करते हैं आपके लिए, डे नाइट ही आपको याद कर रहे हैं। सो बहुत ही ब्यूटीफुल मैसेज है गाइस। क्लेम दिस एनर्जी. इस पर्सन के मन में आपके लिए ना प्यार उमड़ रहा है, ऐसा लग रहा है ये पर्सन आपके लिए प्यार फील कर पा रहे हैं। जो चीज़ें ये पास्ट में नहीं फील कर पा रहे थे वो सारी चीज़ें अब ये फील करने लगे धीरे धीरे। ऐसा नहीं है कि आपको बता रहे जता रहे, ठीक है। अगर आपसे ये नो कॉन्टेक्ट में है सो ये आपको कैसे कहेंगे, राइट? ये आपको नहीं कह सकते। क्यों? क्योंकि ये नो कॉन्टेक्ट में कुछ मिस्टेक, कुछ गलतियां इनके तरफ से भी रही है जो कि क्लियरली यहाँ पे नज़र आ रहा है, ओके। कोई ना कोई सिचुएशन ऐसा रहा है जब इस पर्सन ने आपका साथ नहीं दिया, इनको अच्छे से पता है, देन तब भी आपसे बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं और डे बाय डे इनका love जो है आपके प्रति बढ़ रहा है, ओके। सो ये थी गाइज आपकी रीडिंग। रीडिंग पसंद आई हो सो रीडिंग को लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, ढेर सारा प्यार दे, वीडियो को शेयर जरूर करें, ओके। अगर आप चाहते हो डिवाइन टैरो फैमिली का मेंबर बनना सो डेफिनेटली आप ज्वाइन नाउ पे क्लिक करके मेंबर बन सकते हो डिवाइन टैरो फैमिली का, ठीक है। सो, ये थी गाइज आपकी रीडिंग। रीडिंग पसंद आई हो तो रीडिंग को लाइक जरूर कीजिएगा। अभी के लिए बस इतना ही, मैं मिलती हूँ आप सभी से अगले रीडिंग में। Bye guys.